नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग डेली Current Affairs में डिस्कशन करेंगे 13 मार्च 2021 के विभिन्न समाचार पत्रों में से, जो कि आपके आगामी परीक्षा CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPO SI, Delhi police and other state services exam, इन सभी के लिए लाभदायक सिद्ध होगी। तो आइए एक एक करके चर्चा करते हैं। राष्ट्रीय मामलों में पहली खबर है ISRO, Indian Space Research Organisation, launches sounding rocket R H five sixty to study neutral winds. दोस्तों भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने श्रीहरिकोटा परीक्षण केंद्र से, अब यहीं से प्रश्न बन जाएगा कि किस केंद्र से, तो श्रीहरिकोटा, यहीं से श्रीहरिकोटा द्वीप भी है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर, यहीं पर पुलिकट लेक भी है, याद रखना। तो यहां से अपने साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया है और यह रॉकेट हवाओं में व्यवहारिक बदलाव और प्लाज्मा गतिशीलता यानी प्लाज्मा डायनेमिक्स पर यह अध्ययन करेगा, रिसर्च करेगा, स्टडी करेगा और इस तरह से यह नए आयाम स्थापित करेगा। तो इसरो के साउंडिंग रॉकेट की मदद से इसरो वायुमंडल में यानी एटमॉस्फेयर में मौजूद तटस्थ हवाओं में ऊंचाई पर होने वाले जो चेंजेज हैं और प्लाज्मा की गतिशीलता का अध्ययन करेगा। इसरो ने साउंडिंग रॉकेट के लॉन्च की तस्वीरों को शेयर करते हुए कहा कि श्रीहरिकोटा रेंज में आज तटस्थ हवाओं यानी neutral winds and plasma dynamics में एटीट्यूडनल वेरिएशन का अध्ययन करने के लिए साउंडिंग रॉकेट लॉन्च किया गया। दोस्तों इसरो के मुताबिक ऊपरी वायुमंडल क्षेत्रों की जांच के लिए और अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए इस्तेमाल किए जाने के एक या दो चरण वाले ठोस रॉकेट हैं। इसरो ने यह भी कहा है कि लॉन्च किए गए वाहनों और उपग्रहों में जो यूज किए जाते हैं उसके नए घटकों या उप प्रणालियों के प्रोटोटाइप का परीक्षण करने या साबित करने के लिए आसानी से किफायती प्लेटफॉर्म के रूप में भी कार्य करते हैं। और दोस्तों इसरो 1965 में स्वदेशी रूप से निर्मित रॉकेट लॉन्च करना शुरू कर दिया था। इसके बाद ठोस प्रणोदक प्रौद्योगिकी में अनुभव के साथ बहुत अधिक यह माहिर हो गया है। तो यह रही खबर, कहां से हुआ, तो श्रीहरिकोटा से, ये ध्यान रखेंगे। और इसका नाम क्या है, जो तो यहां पर आप देख सकते हैं आर एच फाइव सिक्स जीरो, ये ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट खबर की ओर। The first trade Mala express in the country, यानी भारत की पहली व्यापार माला एक्सप्रेस, यानी अब रेलवे, जो भारतीय रेलवे ने दिल्ली के किशनगंज से त्रिपुरा के जिरानिया के लिए पहली व्यापार माला एक्सप्रेस चलाई है। तो माल ढोने वाली इस गाड़ी ने 2360 यानी 2360 किलोमीटर की दूरी अब सिर्फ 68 आवर्स में तय करेगी। तो रेलवे की इस पहल से नॉर्थ ईस्ट के राज्यों तक माल पहुंचाना आसान हो जाएगा। यानी इस यहाँ पर आप देख सकते हैं तो ये जो राज्य हैं यहाँ के लिए यह लाभदायक सिद्ध होगी। इसके साथ साथ रोजगार भी लोगों को मिलेगा। यह छोटे और मझोले कारोबारियों के लिए बेहतरीन मौका है, यानी this can prove to be an excellent opportunity for small and medium businessman. तो यह जो है छोटे-छोटे जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए भी यह लाभदायक सिद्ध होगी। तो इस पहल से वे अपने कंसाइनमेंट कम समय में सस्ते और सुविधाजनक तरीके से भेज सकते हैं। तो इस तरह से यह ध्यान रखेंगे कहां से कहां तक ये स्टेशन याद रखना। और यह जो है चलाई गई है भारत की पहली व्यापार माला एक्सप्रेस। अब बढ़ते हैं दोस्तों तीसरी खबर, foreign citizen of Indian origin will become ambassadors of brand India. यानी अब जो है अनिवासी भारतीय, यानी कह सकते हैं कि भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों को भी ब्रांड इंडिया के नए एम्बेसडर बनाएगी। यानी सरकार का यह मानना है कि अमेरिका समेत दुनिया के कई देशों में सफलता के झंडे गाड़ने वाले भारतीय मूल के नागरिक ब्रांड इंडिया को स्थापित करने में अहम रोल निभा सकते हैं। तो सरकार बड़े पैमाने पर ओसीआई कार्ड यानी ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया जारी कर भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों को जड़ों से जोड़ने की कोशिश में जुट गई है। विदेशी विदेश में रहने वाले भारतीय मूल के नागरिकों को जड़ों से जोड़ने की मुहिम में तेजी का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि 2014 के पहले हर साल एक लाख इकहत्तर हजार ओसीआई कार्ड जारी किए गए थे। वहीं 2015 के बाद तीन लाख चौबीस हजार ओसीआई कार्ड जारी किए गए हैं। तो दोस्तों अभी तक करीब सैंतीस लाख चौंतीस हजार यानी thirty seven lakh thirty four thousand OCI card जारी किए गए हैं और इन किसमें छह वर्षों में। और यह कब आया था? 2005 में नागरिकता कानून में संशोधन किया गया था, यानी सिटीजनशिप जो लॉ था उसमें अमेंडमेंट कर भारतीय मूल के विदेशी नागरिकों को ओसीआई कार्ड जारी करने का कार्य शुरू किया गया था। कब से? 2005 से। और यह कहना है अधिकारियों का कि ओसीआई कार्ड धारकों पर प्रतिबंध लगाने के बजाय उन्हें अधिक से अधिक सुविधाएं दी जा रही हैं और इसके तहत उन्हें विदेश में रहने वाले भारतीय नागरिक के समकक्ष कई सुविधाएं भी दी गई हैं। इनमें नीट, जेईई जैसी परीक्षाओं में एनआरआई के समान बैठने का अधिकार भी दिया गया है। इसी तरह मेडिकल कॉलेजों और अन्य इंस्टीट्यूशन में एनआरआई कोटे की सीटों का इस्तेमाल ओसीआई जो कार्ड धारक हैं समान रूप से कर सकते हैं। और दोस्तों ओसीआई कार्ड धारकों को भारतीय नागरिकों के समान सुविधाएं देने में आ रही समस्या के बारे में हमारे देश के अधिकारियों ने कहा कि भारतीय संविधान में चूंकि भारत में क्या है, एकल नागरिकता का प्रावधान है। दोस्तों ये ध्यान रखना, सिंगल सिटीजनशिप है।
तो यह कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन के संविधान से ली गई है। और हमारे संविधान के अनुच्छेद यानी आर्टिकल 5 टू 11 क्या है? नागरिकता से संबंधित प्रावधान है। तो दोहरी नागरिकता का हमारे देश में प्रावधान नहीं है। यही नहीं, अमेरिका जैसे कुछ देशों को अगर छोड़ दिया जाए तो दुनिया के बहुत सारे देशों में ड्यूअल सिटीजनशिप मान्य नहीं है। यदि भारत में सरकार ओशियाई कार्ड धारकों को भारतीय नागरिक मानती है तो संबंधित देश में उनकी नागरिकता खतरे में पड़ जाएगी। इसलिए सरकार संबंधित देश की उनकी नागरिकता को सुरक्षित रखते हुए भी भारत में सुविधाओं का एक्सपैंड कर रही है, यानी प्रसार कर रही है, विस्तार कर रही है। तो ये भी महत्वपूर्ण खबर है। अब बढ़ते हैं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मामलों में क्वाड कॉन्फ्रेंस। दोस्तों यह पहली कॉन्फ्रेंस हुई है शक्तिशाली देशों के बीच। सबसे पहले तो क्वाड में कौन-कौन से देश आएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जोसेफ बाइडेन, हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्कॉट मॉरिसन, ये कहाँ के हैं? ऑस्ट्रेलिया के, और यह जापान के। तो दोस्तों इस तरह से चार बड़े नेताओं के बीच कल कॉन्फ्रेंस हुई है। अमेरिका भारतीय दवा निर्माता बायोलॉजिकल ई को साल 2022 के आखिर तक एक अरब कोविड 19 टीकों का उत्पादन करने के लिए इकोनॉमिक सपोर्ट करेगा। और यह घोषणा क्वाड सम्मेलन के बाद व्हाइट हाउस की तरफ से जारी एक दस्तावेज में की गई। और यह सम्मेलन दोस्तों चूंकि ड्यू टू कोरोना वर्चुअल सम्मेलन था, तो क्वाड नेताओं ने एक विशाल टीकाकरण पहल शुरू करने का निर्णय लिया, जिसके तहत अमेरिका और जापान की जो आर्थिक सहायता से भारत में हिंद प्रशांत क्षेत्र के लिए यानी इंडो पैसिफिक रीजन के लिए वायरस टीकों का उत्पादन किया जाना है, जबकि ऑस्ट्रेलिया इन टीकों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाकर वितरित कराने में मदद करेगा। यानी हर देशों की अपनी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका है। दोस्तों क्वाड समूह से पहले ऐतिहासिक वर्चुअल सम्मेलन के बाद चारों सदस्य देशों यानी अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया के नेताओं ने कहा कि विविध दृष्टिकोण रखने के बावजूद हम स्वतंत्र और मुक्त हिंद प्रशांत क्षेत्र की साझा परिकल्पना को लेकर एक साथ हैं। और समूह ने पहले ऐतिहासिक वर्चुअल सम्मेलन के दौरान चारों सदस्य देशों अमेरिका, भारत और जापान के लिए यानी आधारित हिंद प्रशांत की वकालत की है। और यहाँ पर आप मानचित्र में देख सकते हैं तो ये इंडियन ओशियन है, तो इंडो पैसिफिक, इन दोनों को जोड़ना है, यानी यहाँ की कूटनीतिक, सामरिक, आर्थिक सभी गतिविधियों पर यह चारों देश नजर बनाए रखेंगे। और इसके साथ साथ यहाँ पर यहीं बगल में आप देख सकते हैं चीन है, तो चीन पर जो है यहाँ पर कंट्रोल स्थापित करेगा अमेरिका इन देशों की सहायता से। और दोस्तों तो इसमें आप देख सकते हैं ऑस्ट्रेलिया हो गया, अपना भारत हो गया, और इसके साथ साथ देखिए जापान हो गया, यहीं बगल में एकदम चीन के, और इधर अमेरिका तो है ही। तो इधर भी पैसिफिक ओशियन है अगर ग्लोब में हम देखेंगे तो यह जो है क्वाड का जो गठन तत्कालीन जापानी प्रधानमंत्री शिंजो आबे ने 2007 में किया था। उस साल चारों देश की नौसेनाओं ने साझा युद्धाभ्यास किया था, लेकिन उसके बाद से इस दिशा में कुछ ठोस कदम नहीं उठाया जा सका था। दोस्तों ऑस्ट्रेलिया 2008 में समूह से पीछे हट गया था। उसके बाद से भारत ने ऑस्ट्रेलिया को युद्धाभ्यास के लिए फिर से नहीं बुलाया था, लेकिन बीते साल चीन के साथ बढ़ते सैन्य तनाव के बीच भारत ने इस समूह को फिर से मजबूत करने के प्रयास शुरू कर दिए, खासकर कोविड नाइन्टीन के समय जिस प्रकार चाइना ने चारों तरफ हरकतें की हैं, खासकर साउथ चाइना सी में, चाहे वह प्रशांत महासागर क्षेत्र हो, चाहे वह भारत का गलवान घाटी क्षेत्र हो, इन सभी कार्यों की वजह से ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका और एकजुट हो गए हैं और इस तरह से चीन के लिए यह खतरा उत्पन्न करेंगे निकट भविष्य में। तो इस तरह से ऑस्ट्रेलिया को भी चीन के साथ व्यापार, सुरक्षा और जासूसों के मुद्दों पर तनाव बढ़ रहा था, जिसकी वजह से वह अमेरिका और उसके सहयोगी देशों के और भी नजदीक आ गया। तो दोस्तों यह जो यह चतुर्भुज कह सकते हैं, चार देशों का जो एक गठन है, इससे चीन काफी सख्ते में है और काफी शंका उसको हो रही है कि इंडो पैसिफिक ओशियन में ये लोग क्या करने वाले हैं। हालाँकि इन देशों ने सीधे क्लियर कर दिया है कि वह जो है किसी के स्वतः संप्रभुता को चेत खतरा नहीं उत्पन्न करेंगे, वह अपना कार्य करेंगे, यानी इन सब क्षेत्रों पर वह अपनी पकड़ को मजबूत बनाएँगे, साथ-साथ अन्य देशों को भी लेकर चलने की वह लोगों ने बात की है। और इसके साथ ही वह हर क्षेत्र, चाहे वह सामाजिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे राजनीतिक हो, सभी क्षेत्रों में, चाहे वह ऊर्जा के क्षेत्र में हो, चाहे सुरक्षा के क्षेत्र में हो, चाहे आतंकवाद की बात हो, इन सब पर मिल करके ये लोग कार्य करेंगे। तो यह जो है, तो क्वाड बैठक के दौरान ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने कहा था कि इक्कीसवीं सदी में दुनिया का भविष्य भारत प्रशांत क्षेत्र ही तय करेगा। वहीं जापानी प्रधानमंत्री योशिहिदे सुगा ने वो खुले और स्वतंत्र भारत प्रशांत के लिए सहयोग बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध हैं। तो यह जो है इन यह काफी महत्वपूर्ण पहल है, ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। और इंडो यानी इसको इंडो कर लीजिएगा, हाँ ये भारत के नाम से ही है इंदवा। अब देखिए ना, साउथ चाइना सी जो है वह साउथ चाइना सी चूंकि नाम है उसका साउथ चाइना सी, तो चीन कहता है कि पूरे पे मेरा अधिकार है। अब इस तरह से तो भारत भी कह सकता है कि इंडियन ओशियन हिंद महासागर भारत के नाम पर है तो क्या पूरे हिंद महासागर पर भारत का प्रभुत्व है? तो इस तरह की वह जोर जबरदस्ती करता है चीन, और जिसके लिए यह चारों देश एकजुट हो गए हैं। तो अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट खबर की ओर। Asteroid will pass very close to earth. दोस्तों एक विशालकाय एस्टेरॉयड जिसे क्षुद्र ग्रह कहते हैं, तो 21 मार्च को पृथ्वी के बेहद करीब से गुजरने वाला है। तो अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के अनुसार एस्टेरॉयड 2001 एफ ओ थर्टी टू का व्यास जो रेडियस है वह 915 मीटर यानी 3000 फुट है और इसकी खोज 20 साल पहले हुई थी और यह पृथ्वी से 20 लाख किलोमीटर दूर से गुजरेगा। तो ऐसे में पृथ्वी पर इससे ज्यादा असर नहीं होगा। नासा के अनुसार यह एस्टेरॉयड सुबह करीब 4 बजे पृथ्वी के करीब से गुजरेगा। इसके बाद वर्ष 2052 तक यह पृथ्वी के करीब नहीं आएगा और इसकी रफ्तार 1,24,000 किलोमीटर प्रति घंटे होगी, जो पृथ्वी के करीब से गुजरने वाले दूसरे एस्टेरॉयड की तुलना में बहुत अधिक है। तो नासा के जेट प्रपोल्शन लैबोरेटरी के प्रमुख वैज्ञानिक प्रोफेसर लॉन्स बैनर ने बताया कि इस एस्टेरॉयड के बारे में फिलहाल अभी जानकारी बहुत कम है और इसके आने के दौरान अनुसंधान से अंतरिक्ष के कई अनसुलझे रहस्यों को सुलझाने में सफलता मिल सकती है। और नासा के खगोलविदों का कहना है कि एस्टेरॉयड के आकार व उसकी संरचना के बारे में विस्तृत जानकारी उसकी सतह पर पड़ने वाली जो लाइट होगी, रोशनी से होगी। सूरज की किरणें जब इसकी सतह पर पड़ेंगी तो चट्टान चमक उठेंगे और इसी की मदद से खगोलविद जो एस्ट्रोनॉमर हैं खनिजों के केमिकल फिंगरप्रिंट तैयार कर विस्तृत जानकारी जुटाएंगे। तो दोस्तों एस्टेरॉयड की दुनिया को करीब से समझने वाले खगोलविद दुनिया के अन्य हिस्सों में भी इस पर नजर रखेंगे। और नासा के वैज्ञानिकों का कहना है कि पृथ्वी के करीब से गुजरने 95% फीसदी एस्टेरॉयड 2001 एफ ओ थर्टी टू से बड़े ही रहे हैं, लेकिन इनसे अगली सदी तक पृथ्वी पर किसी तरह का कोई खास प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो नासा पृथ्वी के करीब से गुजरने वाले हर एस्टेरॉयड पर नजर रखता है। 2029 में भी अपोफिस नाम के एस्टेरॉयड के गुजरने का इंतजार है, ये भी पॉइंट ध्यान रखना। जिस तरह से centre for near earth object studies के डायरेक्टर का कहना है कि यह आकाशीय पिंड जब आसमान के दक्षिणी भाग से गुजरेगा तब उसमें बहुत अधिक चमक होगी। तो इस तरह से नासा के वैज्ञानिक इसके बारे में अध्ययन करेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट जो है various national and international personality in news में। आज हम बात करेंगे तीरथ सिंह रावत की, न्यू सीएम ऑफ उत्तराखंड। बताया ही था आप लोगों को कुछ दिन पहले ही त्रिवेंद्र सिंह रावत ने इस्तीफा दे दिया था अब उनकी जगह जो है उत्तराखंड के पौड़ी जिले के कलजी खाल ब्लॉक के सीरो गांव के हैं ये तीरथ सिंह रावत अब जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हो गए हैं, ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Tehreek Insaf leader Gurdeep Singh took oath of senator in Pakistan. यह पिक्चर आप देख रहे हैं। तो पाकिस्तान की सत्तारूढ़ पार्टी तहरीके इंसाफ के नेता गुरदीप सिंह ने सीनेटर के तौर पर शपथ ली। इसके साथ ही वह पाकिस्तानी संसद के उच्च सदन, जैसे अपने यहाँ राज्यसभा है ना उच्च सदन, तो वहां पे सीनेट उच्च सदन में शामिल होने वाले पहले पगड़ीधारी सिख बन गए हैं। और पाकिस्तानी सीनेट के लिए हुए चुनाव में अल्पसंख्यक सीट खैबर पख्तूनख्वा पर बड़े अंतर से अपने प्रतिद्वंदी उम्मीदवार को इन्होंने हराया। तो इस तरह से ये ध्यान रखेंगे दोस्तों। पाकिस्तान के स्वात जिले में संबंध रखने वाले सिंह ने कहा कि वे देश में अल्पसंख्यक समुदाय की बेहतरी के लिए कार्य करेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों बैंकिंग और वित्त संबंधी समाचारों में पीडब्ल्यूसी सर्वे। तो पीडब्ल्यूसी क्या है? तो इसको, इसका फुल फॉर्म है प्राइस वाटर हाउस कूपर। तो gained companies from all over the world have chosen India as the fifth best country in term of growth. यानी दुनिया भर की दिग्गज कंपनियों ने वृद्धि के लिहाज से भारत को पांचवां सबसे बेहतर देश चुना है। अगले 12 महीनों के अनुमान के तहत भारत को 8% वोट मिले हैं। तो वैश्विक परामर्श फर्म जो है प्राइस वाटर हाउस कूपर, जिसे पीडब्ल्यूसी ने दुनिया भर के सीईओ पर 24वां जो सालाना सर्वे में यह खुलासा किया है। तो पीडब्ल्यूसी ने 100 देशों के 5050 जो है सीईओ के बीच कराए सर्वे में यह बताया कि ब्रेग्जिट के बाद जब ब्रिटेन क्या हुआ, यह जो है यूरोपीय यूनियन से अलग हुआ, उसके बाद ब्रिटेन को एक स्थान का फायदा हुआ है। वहीं भारत एक पायदान नीचे चला गया है और अमेरिका सबसे शीर्ष पे है। यहां पर 35% सीईओ ने अगले 12 महीने तक तेज वृद्धि का भरोसा जताया है। इसी तरह से चीन दूसरे स्थान पर 28% सीईओ ने भरोसा जताया है, जर्मनी तीसरे स्थान पर 17% लोगों ने इस पर भरोसा जताया और ब्रिटेन चौथे स्थान पर है। तो इस पर 11% सीईओ ने और 12 महीने के लिए भरोसा जताया और ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया को पीछे छोड़ते हुए जापान छठे स्थान पर और पांचवें पे अपना भारत है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, Tata group will buy Big Basket. दोस्तों बिग बास्केट से सामान मंगाते ही होंगे, सब्जियां या जो भी आपको वस्तुएं चाहिए होती है तो मंगाते हैं। तो Tata sons private limited Bharat के सबसे बड़े ऑनलाइन किराना स्टोर बिग बास्केट को खरीदने के लिए राजी हो गई है। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया में जमा किए गए दस्तावेज से इसकी जानकारी सामने आई है। तो टाटा ने supermarket grocery supply private limited में 64.3% हिस्सेदारी खरीदने का प्रस्ताव रखा है। यह डील एक अरब अमेरिकी डॉलर में हुई है, लेकिन टाटा कंपनी इसमें और पूंजी लगा सकती है, जिसके बाद उसका जो स्वामित्व होगा वह 80 फीसदी तक बढ़ जाएगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों पुस्तकें और पुरस्कारों में। आज हम बात करेंगे साहित्य अकादमी अवार्ड की। तो Anamika for Hindi and Veerappa Moily for Kannada, यानी कन्नड़ साहित्य के लिए। तो साहित्य अकादमी 20 भाषाओं में अपने वार्षिक साहित्य अकादमी पुरस्कारों की घोषणा की है। सात जिसको कविता संग्रह में, चार उपन्यास नॉवेल में, पांच जो है स्टोरी जो है संग्रह में यानी कहानी संग्रह में, और दो नाटक और एक एक संस्मरण और महाकाव्य के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार घोषित किए गए हैं। तो हिंदी की जानी मानी कवयित्री अनामिका को साहित्य अकादमी पुरस्कार के लिए चुना गया है। वहीं कन्नड़ साहित्य के लिए कांग्रेस नेता वीरप्पा मोइली को इस प्रतिष्ठित सम्मान से नवाजा जाएगा। तो प्रख्यात कवयित्री, लेखिका और आलोचक अनामिका को उनके कविता संग्रह टोकरी में दिंगत के लिए पुरस्कार मिला है। और वीरप्पा मोइली को इस इनके महाकाव्य श्री बाहुबली अहिंसा दिग्विजय के लिए, ये ध्यान रखना, इसके लिए वर्ष 2020 का साहित्य अकादमी पुरस्कार देने की घोषणा की है। और ध्यान रखना कि वीरप्पा मोइली साहब इससे पहले 2007 में मूर्ति देवी पुरस्कार भी पा चुके हैं, 2014 में सरस्वती सम्मान से भी सम्मानित किया जा चुका है, तो यह ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं अंग्रेजी में अरुंधति सुब्रमण्यम को कविता संग्रह when God is a traveller के लिए, जबकि उर्दू में हुसैन अल हक को उनके उपन्यास अमावस में ख्वाब के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो इस तरह से कविता संग्रह में यह है, नॉवेल में यह है, देख लेंगे। और इसी तरह से स्टोरी बुक में जो है, ये कहानी संग्रह में, ड्रामा नाटक में इन लोगों को मिला है। और मलयालम, नेपाली और उड़िया तथा राजस्थानी भाषाओं में पुरस्कार बाद में घोषित किए जाएंगे। और पुरस्कार 1 जनवरी 2014 से 31 दिसंबर 2018 के दौरान पहली बार प्रकाशित पुस्तकों के लिए देने का ऐलान किया गया है। और पुरस्कार विजेताओं को पुरस्कार स्वरूप एक उत्कीर्ण ताम्र फलक, शॉल और 1 लाख रुपए दिए जाते हैं। यानी इसमें जो है ताम्र फलक, shawl and amount of 1 lakh rupees as a prize दिया जाता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों खेल समाचारों में। FIFA World Cup qualifiers, Indian football team will play remaining games in Qatar. यानी भारत फीफा विश्व कप क्वालिफायर के बाकी बचे 3 मैच कहाँ खेलेगा? कतर में खेलेगा, जिसकी राजधानी क्या है? दोहा। एशियाई फुटबॉल परिसंघ ने कोरोना वायरस से जुड़ी यात्राओं और पृथकवास नियमों के कारण मैचों को केंद्रीकृत केंद्रों पर आयोजित करने का फैसला किया गया। According to the original schedule, the Indian team had to play matches against Qatar and Afghanistan on their own land while against Bangladesh in their country, but was forced to change the schedule due to the global यानी कोरोना की वजह से यह चेंज हो गया कार्यक्रम। और दोस्तों फीफा विश्व कप 2022 का जो मेजबान कतर, ग्रुप ई की टीमों ओमान, अफगानिस्तान, भारत और बांग्लादेश के मैचों की, जबकि जापान जो है ग्रुप एफ टीमों की किर्गीज गणराज्य, तजाकिस्तान, म्यांमार और मंगोलिया की मेजबानी करेगा। तो इसमें आप देख सकते हैं Asian qualifier round two host, जैसे group A, group B, group C, group D, group E, group F and group G, group H. तो यह जो है यहाँ पे होस्ट होंगे दो स्थानों पे। और यह जो है 14 अप्रैल से 30 अप्रैल 2021 तक जो है वेस्ट और ईस्ट के देश जो हैं जैसे थाईलैंड जो है थाईलैंड, टीबीसी, टीबीसी, तो यह ग्रुप एफ और जी यह होस्ट करेंगे जून जुलाई के बीच में। Vijender Singh to take on Russian Artem Lobsan in comeback fight on March 19, यानी भारत के पेशेवर मुक्केबाज स्टार विजेंद्र सिंह कोविड 19 के कारण एक साल से अधिक समय तक रिंग से दूर रहने के बाद 19 मार्च को रूस के अर्तेस लोपसन के खिलाफ मुकाबले से वापसी करेंगे। विजेंदर और लोपसन के बीच यह सुपर मिडिल वेट 76 किग्रा भारवर का मुकाबला गोवा के पणजी में मैजेस्टिक प्राइड कैसीनो जहाज की छत पर खेला जाएगा। और रूस के 26 साल के लोपसन ने 6 पेशेवर मुकाबलों में भाग लिया, जिसमें से 2 नॉकआउट सहित 4 जीत शामिल है। उन्होंने दिसंबर 2020 में अपने पिछले मुकाबले में यूसुफ मोगो मेदवेकोव के खिलाफ तकनीकी श्रेष्ठता के आधार पर जीत दर्ज की थी। और दोस्तों विजेंदर ने पेशेवर कैरियर में 12 मुकाबले खेले हैं और सभी में जीत दर्ज की। उन्होंने 8 मुकाबले नॉकआउट तरीके से अपने नाम किया। बीजिंग ओलंपिक 2008 के इस कांस्य पदक विजेता ने नवंबर 2019 में खेले अपने पिछले मुकाबले में राष्ट्रमंडल के पूर्व चैंपियन चार्ल्स एडामू को दुबई में हराया था, तो ये भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं महत्वपूर्ण दिवस में नो स्मोकिंग डे। दोस्तों 10 मार्च को इस बार मनाया गया। सामान्यतः यह हर साल मार्च के दूसरे बुधवार को नो स्मोकिंग डे मनाया जाता है और पहली बार इसे उन्नीस सौ चौरासी में मनाया गया था। इसका उद्देश्य है दुनिया भर के लोगों को धूम्रपान छोड़ने के लिए प्रोत्साहित कर तंबाकू सेवन के हानिकारक स्वास्थ्य प्रभावों के बारे में जागरूकता फैलाना। अब बढ़ते हैं दोस्तों let us talk about some important fact में आज हम बात करेंगे तेलंगाना की, जो कि 2 जून 2014 को यह 29वां राज्य बना था। हालांकि ध्यान रखिएगा कि वर्तमान में 28 राज्य हैं, 28 स्टेट हैं। क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर अब केंद्र शासित प्रदेश, दो केंद्र शासित प्रदेशों में बट गया। तो इस तरह से 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश, और ये जब बना था तब 29 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश बने थे।
तो दो बने तो नौ हो गए थे, लेकिन ध्यान रखना कि दादर नगर हवेली और दमन दीव को एक साथ मर्ज कर दिया गया। तो अब आठ यूनियन टेरिटरी स्टेट हैं और 28 स्टेट हैं। दोस्तों, इसकी राजधानी हैदराबाद है, जो कि मूसी नदी के किनारे बसा हुआ है और सबसे बड़ा शहर भी हैदराबाद है। यहाँ की जनसंख्या तीन करोड़ इक्यावन लाख तिरानवे हजार नौ सौ अठहत्तर है। तीन सौ छह जो है यहाँ का जनसंख्या घनत्व है। एरिया एक लाख चौदह हजार आठ सौ चालीस वर्ग किलोमीटर है। थर्टी थ्री डिस्ट्रिक्ट्स हैं। राजभाषा तेलुगु और उर्दू है और इसका गठन दो जून 2014 को हुआ था। राज्यपाल इसके जो है तमिलसाई सौंदरराजन है। मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव हैं। दोस्तों, यहाँ की जो विधानमंडल है द्विसदनात्मक है, यानी विधानसभा और विधान परिषद दोनों है। आर्टिकल 169 में विधान परिषद का उत्साधन और निर्माण दोनों है। और दोस्तों, विधान परिषद की सीटें 46 हैं, विधानसभा की 119, राज्यसभा की 7 सीटें हैं और लोकसभा की 17 सीटें हैं। उच्च न्यायालय भी हैदराबाद में है। राजकीय पुष्प है टेनेर्स कैसिया और राजकीय पक्षी है इंडियन रोलर या ब्लू जे यानी पालीपिट्टा और राजकीय पशु है जिंका हिरण तथा राजकीय वृक्ष है जम्मी चेट्टू। तो यह जो है ध्यान रखेंगे दोस्तों। और इसके थोड़ा मानचित्र में आइए देखते हैं। तो यहाँ मानचित्र में आप देख सकते हैं तेलंगाना। तो तेलंगाना देख रहे हैं ना, तो यह किन किन राज्यों को स्पर्श कर रहा है? महाराष्ट्र को कर रहा है और इसके साथ साथ छत्तीसगढ़ को कर रहा है, कर्नाटक को कर रहा है और आंध्र प्रदेश को भी कर रहा है। तो इस तरह से यह जो है एक राज्य, दो राज्य और तीन राज्य तथा चार राज्य, यानी चार राज्यों को यह स्पर्श करता है। अभी राजधानी हैदराबाद है जो कि संयुक्त राजधानी है। तो आंध्र प्रदेश की राजधानियों की घोषणा कर दी गई है, लेकिन 10 वर्ष के लिए यह संयुक्त राजधानी रहेगी और यह 2 जून 2014 को निकला है। और दोस्तों, यहाँ से गोदावरी, कृष्णा जैसी नदियां भी यहीं से होकर गुजरती हैं। तेलंगाना की जनसंख्या में करीब 84% हिंदू, 12.4% मुस्लिम, 3.2% सिख और ईसाई और अन्य धर्म के अनुयायी रहते हैं। और दोस्तों, तेलंगाना के छिहत्तर फीसदी लोग तेलुगु भाषा का प्रयोग करते हैं, बारह फीसदी लोग उर्दू का और बारह परसेंट अन्य भाषा के लोग प्रयोग करते हैं। और दोस्तों, भारत का जो उनतीसवां राज्य, अब बहरहाल 28 हो गया है, तो उनतीसवां राज्य यह जब बना था, जनसंख्या और क्षेत्रफल के आधार पर यह बारहवीं रैंक पर है, यानी area wise and population wise twelfth largest state in India. और तेलंगाना के इस क्षेत्र में दो महत्वपूर्ण नदियां कृष्णा और गोदावरी के बीच यह स्थित है। पड़ोसी राज्य हमने आपको बता ही दिया। तेलंगाना का जो लिंगानुपात है 988 अपान थाउजेंड है। यहाँ का चाइल्ड सेक्स रेशियो यानी शिशु लिंगानुपात जीरो से छह वर्ष में 932 अपान थाउजेंड है। यहाँ का लिटरेसी रेट 66.54% है ये। तो इस तरह से यह तेलंगाना राज्य रहा। अब बढ़ते हैं दोस्तों आप लोगों के सेक्शन में, जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में है मुस्कान हारून शेख, शिवांगी सिन्हा, राहुल जयकर, खेतेश मंसूरिया, मेघनाथ मोदक, सौरभ चौधरी, दीपक शुक्ला, नीरज हिमता, वैष्णवी मते, मधु आशुतोष, रवि पटेल, सरबर्था बनर्जी, अजय सिंह, संजय नेगी, पीयूष अवस्थी, विवेक यादव, मोहम्मद हसन, सिद्धांत बादल, खुशबू गुप्ता, प्रियंका गौतम, ओम प्रकाश, शिवम चौधरी, मोइन अहमद, निधि राठौर, सुकन्या जेना, अनु, संस्कृति कुमारी, ओम प्रकाश, तोहफा सबा तस्कीन, संदीप यादव, सीमा गोगिया, पूर्णिमा जायसवाल। इतने लोगों ने आज कमेंट और उत्तर दोनों दिए हैं। आशा करता हूं कि आज भी ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। आज पहला प्रश्न आप लोगों के सामने है, from which test centre did the Indian Space Research Organisation launch its sounding rocket R H five six zero? यानी हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ने किस परीक्षण केंद्र से अपने sounding rocket R H five sixty को लॉन्च किया? थुम्बा, श्रीहरिकोटा, त्रिशूर या चांदीपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Railways has run the first trade Mala Express from where to where? यानी भारतीय रेलवे ने कहां से कहां तक के लिए पहली व्यापार माला एक्सप्रेस चलाई है? दिल्ली के किशनगंज से त्रिपुरा के जिरानिया, दिल्ली के किशनगंज से बिहार के दानापुर, दिल्ली के किशनगंज से मध्य प्रदेश के ग्वालियर, दिल्ली के किशनगंज से कर्नाटक के यशवंतपुर रेलवे स्टेशन तक। अगला प्रश्न है, which of the following country is not a member of the Quad? Quad देश का सदस्य नहीं है। अमेरिका, भारत, दक्षिण कोरिया या जापान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently Tirath Singh Rawat was appointed the chief minister of which state? Bihar, Himachal Pradesh, Uttarakhand, Puducherry. Next question है, which country top the survey conducted among CEOs of 100 countries Price Waterhouse Cooper rank, PwC rank में? तो चाइना, ब्रिटेन, भारत या अमेरिका, शीर्ष पर कौन सा देश? नेक्स्ट है, which company has agreed to buy Big Basket, India's largest online grocery store? कौन सी कंपनी भारत के सबसे बड़े ऑनलाइन किराना स्टोर को खरीदने के लिए राजी हो गई है? Tata Sons private limited, Adani private limited, Bajaj private limited या महिंद्रा प्राइवेट लिमिटेड। इन चारों में से ही आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वीरप्पा मोइली को निम्नलिखित में से कौन सा सम्मान नहीं मिला है? साहित्य अकादमी पुरस्कार, मूर्ति देवी पुरस्कार, ज्ञानपीठ पुरस्कार, व्यास सम्मान। तो इसमें जो है एक और पॉइंट याद रखना, यहां पर यह जो है ये यहां पर ज्ञानपीठ की जगह सरस्वती सम्मान कर लीजिएगा, सरस्वती सम्मान, ये ध्यान रखिएगा, यह जो है सरस्वती सम्मान।
तो यह इसमें से आपको उत्तर देना है, यह ऑप्शन नहीं रहेगा, ये ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है, विजेंद्र सिंह का संबंध किस खेल से है? यानी Vijender Singh related to which game, wrestling, boxing, kabaddi या शूटिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नो स्मोकिंग डे कब मनाया जाता है? When is no smoking day celebrated? Ninth March, eleventh March, second Wednesday of March या ट्वेल्थ मार्च। अंतिम प्रश्न है, in which year Telangana state was form? Telangana राज्य का गठन किस वर्ष हुआ? दो जून दो हज़ार ग्यारह, दो जून दो हज़ार बारह, दो जून दो हज़ार तेरह, दो जून दो हज़ार चौदह। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा और दोस्तों अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।